हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल gk tracker में। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जो हमारी सीरीज़ है pariksha vani MCQs को हम कर रहे हैं और चैप्टर वाइज कर रहे हैं। अभी तक दो वीडियोस में हम दो चैप्टर को कवर कर चुके हैं और बहुत सारे इंपॉर्टेंट MCQs को हमने वहाँ पे देखा। आज हम जो तीसरा अध्याय है उसके सभी MCQs को कवर करेंगे और जो इम्पोर्टेंट है 69 क्वेश्चन मैं यहाँ पर लेके आया हूँ, उनको हम यहाँ पर कवर करेंगे। और यहाँ पे कुछ क्वेश्चन याद करने के लिए टफ है और कुछ क्वेश्चन के मैंने ऑप्शंस में चेंज करके उनको कंफ्यूजिंग बनाया है ताकि वही आंसर कर पाएँ जिन्होंने अच्छे से पढ़ा है। तो आज की वीडियो में 69 में से आपके कम से कम अगर 60 मार्क्स आ जाते हैं तो फिर आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले कल मैंने एक प्रश्न पूछा था आपको कि दुड़ा नृत्य गीत जो होता है, दुड़ा नृत्य गीत, इसका अन्य नाम क्या है? तो इसी इस नृत्य गीत को बाजूबंद नृत्य गीत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, बाजूबंद नृत्य गीत को दुड़ा नृत्य गीत भी कहते हैं और यह जो नृत्य गीत है यह रवाई जौनपुर क्षेत्र में गाया जाता है, पेड़ों के नीचे गाया जाता है। प्रश्न बनता है इनमें से कौन सा गीत पेड़ों के नीचे गाया जाता है? तो बाजूबंद या दुड़ा नृत्य गीत। ठीक है, चलिए आप वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के एंड में आपको अपना स्कोर कमेंट ज़रूर करना है। चलिए, पहला प्रश्न है, उत्तराखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? सबसे इजी क्वेश्चन है लेकिन सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। देखिए, उत्तराखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है चमोली। हालांकि आयोग ने आंसर उत्तरकाशी को माना था, लेकिन अभी वर्तमान में अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट्स खोलें, चाहे आप गूगल करें, विकीपीडिया खोलें, या फिर एक फ़ोटो भी आपने देखी होगी जहां पे आरटीआई लगाया गया था और पूछा गया था सबसे बड़ा जिला कौन है, तो वहां पर भी चमोली ही आंसर आया था। ठीक है, तो आप चमोली को याद रखें और आप चमोली पर ही पहले टिक करें ताकि आप प्रूफ भी भेज सकें। ठीक है, अगला है, उत्तराखंड के किस भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं? तो पाताल तोड़, जो पाताल तोड़ कुएं हैं ये कहाँ पाए जाते हैं? ये तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला है, उत्तरांचल के निम्न जनपदों में से कौन सा नेपाल की सीमा से लगा हुआ है? आपको पता है जो उत्तराखंड के दो देशों के साथ उत्तराखंड अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर बनाता है, तिब्बत, तिब्बत और चीन या फिर नेपाल, ये दोनों के साथ। ठीक है, तो नेपाल से कितने जिले लगे हैं? तीन जिले लगे हैं। ठीक है, और यहाँ पे राइट आंसर होगा पिथौरागढ़। ठीक है, तो नेपाल से कौन कौन से जिले हैं? देखिए, नेपाल से लगे हैं आपके उधम सिंह नगर, चंपावत और पिथौरागढ़। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। निम्न में से कौन सा उत्तरांचल का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? तो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर आपको पता है नंदा देवी पश्चिमी वाली। ठीक है, अगर ऑप्शन में आपको नंदा देवी और पश्चिमी आगे दे दे और पूर्वी दोनों दे दे तो आपको ध्यान रखना है जो पश्चिमी शिखर है वो सबसे ऊंची है। ठीक है, नंदा देवी पश्चिमी। किस स्थान को पहाड़ों की रानी कहा जाता है? अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, पहाड़ों की रानी मसूरी को कहते हैं और पहाड़ों का राजा चकराता को कहा जाता है। ठीक है, दोनों आपको याद रखने हैं।
अगला है किंगरी बिंगरी नीति शल शल आदि क्या है? ये प्रश्न दो बार uksssc पूछ चुका है। तो ये सभी किसके नाम है? आपको पता है ये सभी दर्रों के नाम है, ठीक है। अगला है राज्य में नाहन पर्वत श्रृंखला कहाँ स्थित है? तो जो नाहन पर्वत श्रृंखलाएं हैं यह हल्द्वानी के पास स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। राज्य में दारमा और ब्यास घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? अच्छा क्वेश्चन है, uksssc इसको भी दो से तीन बार इसको पूछ चुका है। तो दारमा और ब्यास घाटी इन दोनों को जोड़ने वाला दर्रा है सिनला दर्रा। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा। राज्य के किस जिले के दर्रों से तिब्बत नेपाल के बीच व्यापार होता है? तो देखिए तिब्बत और नेपाल के बीच कौन से जिले के दर्रों से ज़्यादा व्यापार होता है? यहाँ पर यह है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पिथौरागढ़, ठीक है। पिथौरागढ़ के जो जिले हैं यहाँ से व्यापार होता है नेपाल से तिब्बत से, ठीक है। फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? देखिए फूलों की घाटी आपको बतानी है, चमोली जनपद में तो है, लेकिन कौन से हिमालयी क्षेत्र में? और ऐसे क्वेश्चन बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं क्योंकि नाम इनके लगभग लगभग एक जैसे हैं। तो देखिए फूलों की घाटी जो है ये वृहद हिमालयी क्षेत्र में स्थित है। अब इस वृहद हिमालय को अन्य किस नाम से जानते हैं? अगर आपको ऑप्शन में आए उच्च हिमालय तो इसी का नाम है, ठीक है, वृहद हिमालय हो गया। इसके अलावा अगर आंतरिक हिमालय आ जाए तो भी आपको यही टिक करना है, ठीक है ना। वृहद की जगह पे अगर आंतरिक आ जाए या फिर महा हिमालय आ जाए तो भी यही आंसर होगा, ठीक है। ये सभी नाम किसके हैं? वृहद हिमालय के। अगला है राज्य में दून कहा जाता है। तो राज्य के अंदर जो दून क्षेत्र है या दून घाटी है किसको कहते हैं हम? जो संरचनात्मक घाटियां होती हैं उनको दून कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तराखंड का कौन सा क्षेत्र भूस्खलन के मामले में अत्यधिक सुभेद्यता जोन में आता है? यानी कि किस क्षेत्र के अंदर सबसे ज़्यादा भूस्खलन होने की संभावनाएं हैं? तो कौन सा क्षेत्र है वो? वो है हमारा बाह्य हिमालयी क्षेत्र। अब इसका अन्य नाम क्या है? तो इसी को हम कहते हैं शिवालिक क्षेत्र, ठीक है ना। तो शिवालिक क्षेत्र क्योंकि हिमालय का सबसे नवीन भाग है तो सबसे ज़्यादा भूस्खलन का जो खतरा है वो यहीं पर होता है, ठीक है। अगला है निम्न में से कौन सा दर्रा बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है? तो बहुत ही बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। तो बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है बी पी टी, इसको आप ऐसे में याद रखें, बागेश्वर, पिथौरागढ़ और ट्रेल। तो ट्रेल दर्रा जोड़ता है बागेश्वर और पिथौरागढ़ को, ठीक है। चले फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, ठीक है ना। चलिए अगला है हमारा उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? देखिए उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच में आपने दर्रा बताना है। बहुत बार ऐसे क्वेश्चन पेपर में बन जाते हैं, उत्तरकाशी हिमाचल को कौन सा जोड़ता है, इस तरीके से, ठीक है। तो उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ता है थांगला दर्रा, ठीक है।
अगला है राज्य में मुख्य केंद्रीय भ्रंश रेखा कहाँ स्थित है? तो जो हमारी मेन केंद्रीय भ्रंश रेखा है वो कहाँ स्थित है ये आपने बताना है। तो राइट आंसर है इसका वृहत हिमालय और मध्य हिमालय के बीच में। वृहत हिमालय मैंने भी आपको बताया, वृहत हिमालय के अन्य नाम कौन-कौन से हैं, आपको सभी नाम याद रखने हैं। वृहद हिमालय हो गया, आंतरिक हिमालय हो गया, महा हिमालय हो गया, उच्च हिमालय, मुख्य हिमालय और उसके बाद मध्य हिमालय। मध्य हिमालय को लघु हिमालय भी कहते हैं, ठीक है। वैज्ञानिकों के अनुसार हिमालयी क्षेत्र में आने वाले अधिकांश भूकंपों के कारण क्या हैं? तो वैज्ञानिकों ने माना है कि जो हिमालयी क्षेत्र है यहाँ पे भूकंप आने का जो मेन कारण है, एक तो है प्लेटों की गतिशीलता और दूसरी है भ्रंशों की उपस्थिति। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी। अगला है हमारा राज्य में बाढ़ आने का सबसे प्रमुख कारण क्या है? तो राज्य के अंदर बाढ़ आने का जो सबसे मेन कारण है, एक तो भूस्खलन है और एक है अतिवृष्टि, यानी कि ऑप्शन ए और बी दोनों इसका राइट आंसर होगा। अगला है प्राकृतिक आपदाओं की दृष्टि से उत्तराखंड आता है। तो देखिए जो भूकंप जोन बनाए गए हैं, पूरे भारत को 5 भूकंप जोनों में बांटा गया है और उत्तराखंड कौन से भूकंप जोन में आता है? जोन 4 और 5 में आता है, ठीक है। अगला है राज्य में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है, यानी कि इनमें से किस क्षेत्र के अंदर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, तो आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। क्षेत्र बताना है आपको, जिला या जनपद नहीं बताना है। तो राइट आंसर होगा बाहरी हिमालय। बाहरी हिमालय फिर से मैं आपको बता रहा हूँ इसका नया नाम क्या है, इसी को हम शिवालिक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। जितनी बार आप इनको रिपीट करेंगे आपको ये नाम याद हो जाएंगे, ठीक है। और वृहद हिमालय आपको पता है, वृहद हिमालय हो गया, उच्च हिमालय, आंतरिक, महा, मुख्य सब है। और मध्य को क्या बोलते हैं, लघु। जितनी बार रिपीट कर सके ताकि आपको ये याद हो जाए। राज्य में सर्वाधिक औसत वार्षिक वाला स्थान कौन सा है? वार्षिक वर्षा होगा यहाँ पे, ठीक है। सर्वाधिक वार्ष, औसत वार्षिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है, ये आपने बताना है क्वेश्चन नंबर 20 में। तो राइट आंसर होगा नरेंद्र नगर, ठीक है, टिहरी के अंदर आता है। नरेंद्र नगर का पूर्व नाम क्या था, कमेंट करके आप मुझे बताएंगे, ठीक है। और यहाँ पे पूछा गया है औसत वार्षिक, लेकिन अगर आपको पूछेगा कि शीतकाल में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है, तो राइट आंसर होगा कोटद्वार में, ठीक है। अगला है निम्न में से उत्तराखंड के कौन से जिले पूर्णतः आंतरिक सीमा वाले हैं, इसको पूर्णतः कर देना, ठीक है। तो पूर्णतः आंतरिक सीमा वाले हैं, यानी कि वो ना किसी दूसरे राज्य से टच करते हैं ना किसी दूसरे देश से। तो वो जिले कौन-कौन से हैं, देखिए उत्तराखंड के अंदर कुल 4 आंतरिक जिले हैं, जिनमें एक है टिहरी, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर और अल्मोड़ा। ये चारों जिले कैसे हैं, पूर्णतः आंतरिक जिले हैं, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा वाला जिला कौन सा है? सबसे पहली बात आपको यहाँ पे ये जाननी होगी कि उत्तराखंड के कितने जिले इंटरनेशनल सीमा बनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। तो उत्तराखंड के कुल 5 जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, जिनमें सबसे बड़ी सीमा कौन बनाता है, पिथौरागढ़, क्योंकि ये नेपाल से भी लगा है और ये चीन तिब्बत से भी लगा है, ठीक है। तो पिथौरागढ़ सबसे बड़ी सीमा बनाता है।
अगला है, राज्य के किस क्षेत्र में कुमाऊनी और गढ़वाली लोगों के अलावा पंजाबी, बंगाली, सिंधी और हरियाणवी लोग भी रहते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा तराई क्षेत्र में, ठीक है। 23 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तराई क्षेत्र में ये लोग भी रहते हैं। शिवालिक श्रेणियों की ऊंचाई कितनी है? तो शिवालिक श्रेणियों की जो ऊंचाई है 700 मीटर, 750 मीटर से 1200 मीटर के आसपास इस क्षेत्र की ऊंचाई मानी जाती है, ठीक है। उत्तराखंड का कुल क्षेत्रफल कितना है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, लेकिन बार बार आता है और ऐसे नंबर देख के फिर कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है। तो उत्तराखंड का जो कुल क्षेत्रफल है वो तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। और अगर आपको पूछेगा उत्तराखंड का आकार कैसा है, तो उत्तराखंड का आकार एक जो आयताकार होता है उसकी तरह है, ठीक है। शिवालिक श्रेणी का प्राचीन नाम क्या है? अच्छा क्वेश्चन है। शिवालिक श्रेणी को मैनाक पर्वत भी कहा जाता है, ठीक है। और शिवालिक को ही अभी हमने दोबारा से मैं आपको बताता हूँ, बाह्य हिमालय या फिर हिमालय का पाद भी इसको बोला जाता है। और शिवालिक को हिमालय का ये क्या है, सबसे नवीन भाग है, ठीक है। राज्य का सबसे प्रसिद्ध दून निम्न में से कौन सा है? तो सबसे फेमस दून आपको पता है एक ही है, वो है देहरा, ठीक है, देहरादून। उत्तराखंड का पामीर किस का अंग है? तो उत्तराखंड का पामीर किसको कहते हैं? दूधातोली श्रृंखला को कहते हैं, ठीक है। दूधातोली जो श्रेणी है उसे उत्तराखंड का पामीर कहा जाता है। और ये श्रेणी किस क्षेत्र में आती है हिमालय के? तो ये आती है मध्य हिमालय में। अगर आपको मध्य हिमालय ऑप्शन में नहीं मिला तो आपको लघु हिमालय मिलेगा, क्योंकि दोनों एक नाम है, ठीक है। अगला है, पहाड़ों की रानी मसूरी किस श्रेणी का अंग है? फिर से वही आ गया, श्रेणी या क्षेत्र पूछ रहा है। तो पहाड़ों की रानी मसूरी जो है यह भी मध्य हिमालयी श्रेणी में आती है, ठीक है ना। अगला है, रानीखेत पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? अब रानीखेत के बारे में पूछ रहा है कि ये कौन से हिमालय क्षेत्र में आता है, तो ये भी मध्य हिमालय में आता है, ठीक है। निम्न में से किसका, किस हिमालय का अधिकांश भाग वर्ष भर हिम आच्छादित रहता है, यानी कि वर्ष भर वो बर्फ से ढका रहता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, बाह्य हिमालय, यानी कि जो हमारा शिवालिक हिमालय है उसकी यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। अगला है, निम्न में से किस आपदा का राज्य पर सर्वाधिक विनाशकारी प्रभाव पड़ सकता है? तो इनमें से कौन सी वो आपदा है जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे विनाश कर सकती है? तो राइट आंसर होगा भूकंप के कारण। अगर भूकंप आएंगे तो ग्लेशियर टूटने के ज़्यादा चांसेस हैं, वो टूटेंगे तो बाढ़ आने के ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है ना। ये सभी आपको ध्यान रखना है। अगला है, लघु हिमालय के किस के मध्य में स्थित है? जो लघु हिमालय है हमारा, लघु हिमालय मतलब जो हमारा मध्य हिमालय है, तो मध्य हिमालय किन दोनों के बीच में आता है ये आपने बताना है। तो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन बी, शिवालिक और महा हिमालय के बीच में आता है मध्य हिमालय या लघु हिमालय।
अगला है हमारा भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए जो भारतीय सर्वेक्षण विभाग है इसकी स्थापना सत्रह सौ सड़सठ में बंगाल के अंदर होती है, लेकिन इसका जो मुख्यालय है वर्तमान में देहरादून में है और देहरादून में इसको 1942 में लाया गया था दूसरे विश्व युद्ध के दौरान। श्रृंगकंठ दर्रा निम्न में से किन के मध्य में स्थित है? तो जो हमारा श्रृंगकंठ दर्रा है ये उत्तरकाशी जनपद में स्थित है और ये उत्तरकाशी को हिमाचल प्रदेश से जोड़ता है, मतलब उत्तराखंड को हिमाचल से जोड़ता है, ठीक है। अगला है थांगला दर्रा किस जनपद में स्थित है? तो थांगला दर्रा ये हमारा उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। निम्न कथनों पर विचार कर सही उत्तर चुने। तो आपको यहाँ पे कथन दिए हैं, देखिए राज्य का निचला हिमालय क्षेत्र अधिक आबादी वाला है, तो निचला क्षेत्र कौन सा है हमारा? जो तराई भावर का क्षेत्र है, तो तराई भावर में ज़्यादा आबादी है, वहाँ पे जो डेंसिटी है वो ज़्यादा है, ठीक है, तो राइट है ये। बाह्य हिमालय क्षेत्र मुख्यतः वन आच्छादित होता है, तो जो बाह्य हिमालय क्षेत्र है हमारा वन आच्छादित है, शिवालिक वाला, ठीक है। उसके बाद भंवर क्षेत्र में जो भावर क्षेत्र है हमारा मृदा के मोटे निक्षेप मिलते हैं, तो हमको पता है जो हमारे भावर क्षेत्र है ये किसका बना है, ये बना है जो मोटे हमारे वो होते हैं ना बालू कंकड़ पत्थर, उनसे बना है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी डी, यानी कि सभी जो ऊपर कथन है वो सही है। निम्न जिलों का क्षेत्रफल में कौन सुमेलित नहीं है? देखिए अब यहाँ पे फिर से अगर आप देखेंगे तो चमोली जनपद का क्षेत्रफल कितना है अस्सी तीस वर्ग किलोमीटर, उत्तरकाशी का कितना है अस्सी सोलह, और आप अगर नेट पे चेक करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट्स खोलेंगे, वहाँ पर भी यही नंबर्स दिए गए हैं, तो प्रूफ आप वहाँ से भी भेज सकते हो, ठीक है। तो ये एक तो यहाँ पे और क्लियर हो गया कि सबसे बड़ा जिला कौन है, चमोली है। यहाँ पे आपको बताना है किसका क्षेत्रफल यहाँ पे गलत दिया गया है, तो गलत दिया है चंपावत का। चंपावत उत्तराखंड का सबसे छोटा जिला है और इसका क्षेत्रफल आपको याद होना चाहिए सत्रह छियासठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है। उत्तराखंड हिमालय के किस भाग में स्थित है? तो उत्तराखंड हिमालय के कौन से भाग में आता है? तो पूर्व मध्य भाग में आता है। राज्य का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? तो राज्य का कुल छियासी दशमलव शून्य सात प्रतिशत जो भाग है वो पर्वतीय भाग है, ठीक है। अगर आप इसको 100 में से माइनस कर दोगे तो जितना बचेगा तेरह दशमलव तिरानवे लगभग, तो वो आपका क्या है, वो मैदानी भाग है, ठीक है। राज्य में दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ने पर समानता है वर्षा की मात्रा, बढ़ने पर सामान्यतः इसको कर देना, ठीक है ना, सामान्यतः वर्षा की मात्रा में क्या प्रभाव पड़ता है ये बेसिकली यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर होगा वर्षा की मात्रा घटती है। अगर हम दक्षिण से उत्तर की ओर जाएं तो मात्रा घटती है। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो कि जो उत्तर होता है, उत्तर की साइड क्या होते हैं ज़्यादातर हमारा जो बर्फ़ है, हिमालय है, क्योंकि उत्तर भारत में ही है ना ज़्यादा चोटियाँ, तो दक्षिण से आप जैसे जैसे ऊपर जाओगे तो बर्फ़ बढ़ती रहेगी, तो बारिश वहाँ पे कम हो जाएगी क्योंकि जम जाएगा। आप इस तरीके से याद रखो, ठीक है, बस आपको याद रखना है, लॉजिक कोई भी हो।
विंटर लाइन नामक प्राकृतिक घटना कब होती है? तो विंटर लाइन नामक घटना ये होती है दिसंबर जनवरी में, ठीक है। विंटर लाइन नामक प्राकृतिक घटना का दृश्य कहाँ दिखाई देता है? तो ये होती है मसूरी के अंदर, ठीक है। निम्न में से कौन राज्य की प्राकृतिक सीमा नहीं है? देखिए बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है इसका, देखना आप में से कई सारे लोग इसका आंसर गलत करेंगे, ठीक है। तो राज्य की प्राकृतिक सीमा नहीं है, राइट आंसर है पश्चिम में यमुना। पश्चिम में जो है टोंस नदी राज्य की प्राकृतिक सीमा बनाती है, यमुना नहीं बनाती है, ठीक है। उत्तराखंड के कितने जिले उत्तर प्रदेश से सीमा बनाते हैं? तो यूके के कितने जिले हैं जो यूपी से लगे हुए हैं? तो कुल पाँच जिले हैं उत्तराखंड के। कौन-कौन से हैं? एक है पौड़ी, एक है हरिद्वार, एक है देहरादून, एक है नैनीताल और एक है यूएस नगर। यानी कि पाँच जिले हमारे जो हैं वो यूपी से लगे हैं, ठीक है। राज्य के कितने जिले चीन से सीमा बनाते हैं? तो चीन से लगे हैं हमारे तीन जिले। कौन-कौन? उत्तराखंड के जो तीन सबसे बड़े जिले हैं वो चीन के साथ लगे हैं। चमोली हो गया, उत्तरकाशी हो गया और पिथौरागढ़ हो गया, ठीक है। अगला है निम्न स्थलों में से किस एक स्थल पर भूकंप मापी स्टेशन नहीं बनाया गया है? तो राज्य के तीन जनपदों में भूकंप मापी स्टेशन लगाए गए हैं। एक लगाया गया देहरादून के अंदर, एक लगाया गया टिहरी के अंदर, एक लगाया गया चमोली के गरुड़ गंगा नामक स्थान पर, ठीक है। यानी कि नैनीताल में भूकंप मापी स्टेशन नहीं है। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। निम्न में से कौन वृहद हिमालय के मूल निवासी माने जाते हैं? तो वृहद हिमालय यानी कि उच्च हिमालय, महाहिमालय, ठीक है, आंतरिक हिमालय, तो इसके मूल निवासी माने जाते हैं भोटिया। राज्य की सर्वाधिक ऊंचाई वाली अधिकांश पर्वत चोटियां कहाँ स्थित हैं? तो जो मैक्सिमम ऊंची चोटियां हैं उत्तराखंड की वो कहाँ हैं? वो चमोली जनपद के अंदर आती हैं, ठीक है ना। जो टॉप तीन है या टॉप दस ऊंची चोटियां हैं वो मैक्सिमम कहाँ हैं? सब चमोली के अंदर है, ठीक है ना। हालांकि जो नंदा देवी पूर्वी है वो चमोली और पिथौरागढ़ दोनों में है, ठीक है। चलिए आपको मैं आज के लिए एक प्रश्न पूछता हूं जिसका आंसर आपको मुझे कमेंट बताना है, ठीक है। तो आपको मुझे कमेंट करके ये बताना है कि जो कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन है इसकी स्थापना ज्योलीकोट के अंदर कब की गई थी, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में पूछा जा चुका है। ज्योलीकोट में कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन की स्थापना कब की गई थी? चलिए अगला प्रश्न है हमारा, राज्य की सर्वाधिक ऊंची पर्वत चोटी नंदा देवी है। नंदा देवी पश्चिमी है, ठीक है, पूरा याद रखना है आपको, जिसकी ऊंचाई कितनी है। तो देखिए जो उत्तराखंड के अंदर सबसे बड़ा है, सबसे छोटा है, चाहे वो जिला हो, पर्वत हो, ग्लेशियर हो, कोई भी हो, सबको आपको नाम के साथ उनकी जो पूरी फैक्ट है, चाहे वो सबसे बड़ा जिला हो तो आपको क्षेत्रफल सही याद रखना है। अभी ऊपर आया था ना उसका गलत दे रखा था चंपावत का, ऐसे ही जो सबसे बड़ा है छोटा है उनके तो आपको पूरी डिटेल याद करनी है। तो नंदा देवी चोटी सबसे ऊंची है, इसका कुल जो ऊंचाई है वो कितनी है, अठहत्तर सत्रह मीटर, ठीक है। अगला है निम्न में से किस जिले का अधिकांश भाग गंगा के मैदान में आता है? तो राइट आंसर है हरिद्वार का।
निम्न में से किस श्रेणी में जीवाश्म मिलते हैं? तो जीवाश्म आपको पता है शिवालिक श्रेणी में मिलते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आप तभी कर पाएँ जब आपको इसका शिवालिक का अन्य नाम पता होगा, क्योंकि यहाँ पे शिवालिक तो है ही नहीं, ठीक है। तो राइट आंसर होगा बाह्य हिमालय, क्योंकि आपको पता है शिवालिक का ही ये अन्य नाम है, ठीक है ना, और यही हिमालय का सबसे नवीन भाग भी है। राज्य के ज़्यादातर पर्यटन केंद्र कहाँ स्थित हैं? तो राज्य के ज़्यादातर जो पर्यटन केंद्र हैं वो यहीं पर स्थित हैं, बाह्य हिमालय यानी कि शिवालिक क्षेत्र में, ठीक है। उत्तराखंड का न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो सबसे छोटा जिला है उत्तराखंड का चंपावत, और अगर जनसंख्या की दृष्टि से पूछता तो रुद्रप्रयाग। नर और नारायण पर्वतों के मध्य स्थित है, तो नर और नारायण पर्वतों के बीच में इनमें से क्या है? तो वो है बद्रीनाथ, ठीक है। अगला है, किस हिमालयी क्षेत्र में वर्षा काल में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो कौन से हिमालयी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा बारिश होती है, आपने ये बताना है। तो राइट, राइट आंसर होगा ब्रह्म हिमालय, ठीक है ना, यानी कि शिवालिक। किस जिले की सीमा सात जिलों को स्पर्श करती है? तो पौड़ी गढ़वाल जिला है जो कि सात जिलों को, सर्वाधिक सात जिलों को टच करता है। इसके अलावा अल्मोड़ा और चमोली ये छः छः जिलों से सीमा बनाते हैं। अगला है हमारा स्लोगन हिमालय बचाओ देश बचाओ। देखिए ये जो नारा है हिमालय बचाओ देश बचाओ, ये किसने दिया था, किससे रिलेटेड है? ये दिया था सुंदरलाल बहुगुणा जी ने, ठीक है। दारमा और ब्यास घाटी ऊपर हम पढ़ चुके हैं कि इन दोनों घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है, वो है हमारा सिनला दर्रा। नंदौर दून किस जनपद में स्थित है? तो नंदौर दून ये हमारा नैनीताल में है, ठीक है ना। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। निम्न में से किस तिथि को उत्तराखंड में हिमालय दिवस मनाया जाता है? तो देखिए हिमालय दिवस मनाया जाता है 9 सितंबर को, ठीक है। केदारनाथ में आपदा कब आई थी? तो केदारनाथ में आपदा आई थी जून 2013 में, ठीक है ना, 16-17 जून 2013 में। कौन सा ऑपरेशन उत्तराखंड से संबंधित है? तो उत्तराखंड से संबंधित है हमारा ऑपरेशन जो है ऑपरेशन सूर्य होप, जो कि केदारनाथ आपदा के दौरान चलाया गया था, ठीक है ना। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो मालपा भूस्खलन होता है, तो मालपा भूस्खलन के दौरान एक ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन एंजल, वो भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। बाराहोती किस जिले में है? तो बाराहोती यह एक दर्रा है और ये कौन से जनपद में आता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी चमोली जनपद में। पिथौरागढ़ जिले के मालपा में बादल फटने की घटना कब घटित हुई थी? देखिए फिर से क्वेश्चन आ गया, मालपा में बादल कब फटा था? तो ये फटा था 17-18 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में, और इसमें जो राहत कार्य के लिए जो ऑपरेशन चलाया गया था उसी का नाम था ऑपरेशन एंजल, ठीक है।
उत्तराखंड में भाबर पेटी में निम्न में से किस प्रकार की जलवायु दशाएं पाई जाती हैं? तो पता वो है उपोष्ण जलवायु दशाएं, ठीक है। अगला है निम्न में से कौन सा एक दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? तो देखिए लिपुलेख उत्तराखंड के अंदर है, पिथौरागढ़ में है, ठीक है। माणा दर्रा ये भी है चमोली में है, सिनला ये भी पिथौरागढ़ में है, डिप्सा दर्रा उत्तराखंड के अंदर नहीं आता है। निम्न में से किस दर्रे से मानसरोवर यात्रा होती है? तो मानसरोवर यात्रा इनमें से किस दर्रे से होती है? तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी लिपुलेख दर्रे से। अंतिम प्रश्न है पंचाचूली शिखर, इसको शिखर कर देना, पंचाचूली शिखर की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? देखिए ये प्रश्न पेपर में आ चुका है एज इट इज़, ठीक है। तो पंचाचूली शिखर की जो ऊंचाई है ये है हमारी उनहत्तर शून्य चार मीटर, यानी कि छः हज़ार नौ सौ चार मीटर इसकी कुल ऊंचाई है, ठीक है। अगर हम बात करें जो यहाँ पे बहत्तर बहत्तर है, ये किसकी ऊंचाई है? ये माणा की ऊंचाई है, ठीक है ना, जो माणा दर्रा है। इकहत्तर बीस ये त्रिशूल पर्वत की ऊंचाई है, दोनों के दोनों कहाँ आते हैं? चमोली के अंदर। इसके अलावा ये जो चौहत्तर चौंतीस है ये नंदा देवी पूर्वी की ऊंचाई है, ठीक है, जो कि चमोली और पिथौरागढ़ में फैला है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे उत्तराखंड MCQs सीरीज़ का, हमारा जो परीक्षावाणी वाली सीरीज़ है उसका तीसरा अध्याय के महत्वपूर्ण 69 क्वेश्चन हमने यहाँ पे कवर करे, कुछ एक्स्ट्रा बातें देखी यहाँ पे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा इनको करने में, रिवीजन करने में अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। इसके अलावा आपको हमारे चैनल पर बहुत सारे अलग-अलग वीडियोस देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप उत्तराखंड के डिस्ट्रिक्ट वाइज वीडियोस आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, उत्तराखंड के महत्वपूर्ण 2100 वन लाइनर की वीडियोस आपको वहां मिल जाएंगी, उत्तराखंड जीके बुक वाइज हम पढ़ चुके हैं, परीक्षा वाणी को आधे से ज़्यादा हम इसको कवर कर चुके हैं, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए उत्तराखंड MCQs सीरीज़ आप वहां जाके देख सकते हो। इसके अलावा जो हमारी हिस्ट्री है उत्तराखंड की उसको भी हम काफ़ी हद तक कवर कर चुके हैं। पंवार वंश, चंद वंश और कुणिंद वंश, पौरव वंश, इन सभी को हम वहाँ पे पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। और रही बात हिंदी के लिए, तो हिंदी के भी हम दो से, दो जो चैप्टर हैं कंप्लीट कर चुके हैं, वर्णमाला हो गया और हिंदी भाषा का विकास हो गया, तो उसको भी हम कवर कर चुके हैं। अब बात रह जाती है हमारी जीएस की, तो जीएस का भी आपका काफ़ी ज़्यादा कंटेंट जो है वो चैनल पे अपलोडेड है पहले ही, तो आप उनको जाके देख सकते हैं, चाहे वो वन लाइनर वाली सीरीज़ हो, चाहे वो हमारी प्रैक्टिस सीरीज़ हो, या फिर हमारी जो थ्योरी क्लासेस हैं वो हो, तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में। तो वीडियो को पसंद आए लाइक ज़रूर करें और जो क्वेश्चन आपको पूछा गया उसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। Thank you friends.